कक्षाचार की पाठे पुस्तक हमारे आसपास का पाठ पंद्रह मंडी से घर तक प्रिष्ठ 119 रात में दिन मैं फैशाली हूँ मेरे बाबुजी सबजी बेचते हैं इस काम में अम्मा, भाईया, छोटू और मैं भी मदद करते हैं पता है हम काम कब शुरू करते हैं? सुबह के तीन बजे जब बहुत से लोग गहरी नीद में सोय होते हैं तब हम अपना काम शुरू कर देते हैं बाबुजी, अम्मा, भाईया और मैं पिछले दिन की बची हुई सबजियां बोरियों और टोकरियों में से निकालते हैं ताजी सबजियां जो मंडी से लानी होती हैं कभी-कभी छोटू भी इस काम में मदद करता है काम को निबडा कर जब सब चाय पी रहे होते हैं तो टेम्पो के हौन की पौँ-पौँ सुनाई देती है फिर बाबुजी, भाईया और चाचू मोहले के और लोगों के साथ टेम्पो में सबजी लेने मंडी जाते हैं प्रेश्ट 120 क्या तुम्हारे घर में भी किसी को सुबह बहुत जल्दी उठना पड़ता है? किस समय? किस काम के लिए? दिन की तयारी बाबुजी के जाने के बाद छोटू, अम्मा और मैं पिछले दिन की बच्ची सबजीयों को बोरी पर रख कर पानी छिड़कते हैं सुबह लगभग साड़े छे बजे तक बाबुजी मंडी से ताजी सबजीयों के टोकरे और बोरे लेकर घर पहुँच जाते हैं उस समय तो मानो घर में ही सबजी मंडी लग जाती है बैगन, आलू, टमाटर, भिंडी, पेठा, घीया, मिर्ची, आदी सब चारो तरफ दिखते हैं घर के सब लोग मिलकर इन सबजीयों को छाटते हैं, जो सबजीयां कच्ची होती हैं और बेचने के लिए तयार नहीं होती, उन्हें अलग रख देते हैं ये सब काम जल्दी-जल्दी खत्म करने की कोशिश होती है, जिससे बाजार जल्दी पहुँचा जा सके प्रिष्ट 121 साथ बजे तक सबजीयों को ठेले पर लगा कर बाबुजी और भाईया बाजार चले जाते हैं बाबुजी कहते हैं कि अगर देर हो जाए तो ग्राहक दूसरे सबजी वालों से सबजियां खरीद लेते हैं बाबुजी के जाने के बाद मैं स्कूल के लिए जल्दी जल्दी तयार होती हूँ मुझे भी तो साड़े साथ बजे तक स्कूल पहुँचना होता है बाबुजी बाजार में छोटू का स्कूल दोपहर का है वे थोड़ा आराम करके बाबुजी और भहिया के लिए नाश्ता लेकर बाजार पहुँच जाता है थोड़ी देर वे ठेले के पास रहता है फिर दोपहर में स्कूल चला जाता है कभी कभी शाम को स्कूल के बाद भी वे बाबु जी की मदद के लिए उनके पास जाता है बाबु जी पिछले दिन की बच्ची हुई सब्जियों को पहले बेचने की कोशिश करते हैं प्रिष्ठ 122 बाबुजी पिछले दिन की सबजियां पहले बेचने की कोशिश करते हैं वे ऐसा क्यों करते होंगे? क्या तुमने कभी सूखी या सड़ी गली सबजी देखी है? कहां? तुम्हें कैसे पता चलता है कि सबजी खराब हो गई है? छोटू अपने परिवार की मदद करता है आपके विचार में छोटू ने इससे क्या सिखा? आप अपने परिवार के बड़े लोगों की मदद कैसे करते हैं? जैसे जैसे पिछले दिन की सबजियां बिक्ती जाती हैं भहिया बोरियों में से ताजी सबजिया निकाल कर ठेले पर लगाते जाते हैं साथ ही सबजियों पर पानी छिड़कते रहते हैं जिससे वे सूख ना जाएं खास कर गर्मियों में बाबुजी और भहिया रात को दस बजे तक सबजिया बेचकर घर लोड़ते हैं तब तक मैं और छोटू तो सो ही चुके होते हैं घर के बाकी सब लोग ग्यारा से साड़े ग्यारा बजे तक ही सो पाते हैं केवल चार घंटे बाद सुभा तीन बजे शुरू होता है हमारे परिवार का नया दिन हम तुम्हें कुछ समय बता रहे हैं तुम्हें बताना है कि उस समय तुम और वेशाली क्या क्या कर रहे होते हो समय सुभा के तीन बजे वेशाली क्या करती है और तुम क्या करते हो सुभा के छै बजे वेशाली क्या करती है और तुम क्या करते हो रात के दस बजे वैशाली क्या करती है और तुम क्या करते हो तुम्हारे घर में सबजियां कहां से आती हैं उन्हें कौन लाता है प्रिष्ठ 123 सबजियों के साथ कुछ खेल अपकी बार जब घर से भिंडी आए तब कुछ भिंडी लेकर देखो क्या ये सब भिंडियां एक ही नापकी हैं उन्मी से सबसे लंबी और सबसे छोटी भिंडी चाटो और नापकर लिखो क्या उनके रंग एक से हैं क्या वे एक जितनी मोटी हैं दो भिंडियों को लंबाई में काटो क्या उन्में एक जितने बीज हैं कौपी में उनके चित्र बनाओ सीमा की मम्मी बाजार से कुछ फल सब्जियां लाई है जिन्हें चित्र में दिखाया गया है चित्र में उन्हें ढूंडो और रंग भरो तथा उनका नाम भी वहीं लिखो प्रिष्ठ 124 पता करो यहां पर कुछ फल और सब्जियों की सूची दी गई है उनमें से कौन-कौन से फल और सब्जियां पहले खराब हो जाएंगे और कौन से कुछ दिन तक रखे जा सकते हैं उनके नाम तालिका में ठीक जगह पर भरो तुम अपनी तरफ से कुछ और नाम भी सूची में डाल सकते हो तालिका में दो कॉलम बनाओ एक जल्दी खराब होने वाले फल और सब्जियां कॉलम दो कुछ दिनों तक रखे जा सकने वाले फल और सब्जियां अब हम तुम्हें फल और सबजियों के नाम बताते हैं पालक, आलू, केला, टमाटर, नाशपाती, चीकू, अनानास, लौकी, प्याज, फूल गोभी, खीरा, अंगूर, अदरक इन में से कुछ फल और सबजियां छूने से चिकनी लगती हैं और कुछ खुरदुरी इनके नाम चाट कर सही सूची में लिखो सूची हैं चिकनी सबजियां और खुरदुरी सबजियां प्रिष्ट 125 किसी एक फल या सबजी का नाम लिखो, जो तुम्हें उठाने में सबसे भारी लगे, उसका चित्र कौपी में बनाओ, तुमने जो फल और सबजियां खाई हैं, उनमें से सबसे हलका फल या सबजी कौन सी है, उनके नाम लिखकर कौपी में चित्र बनाओ, तीन ऐसी सबजियो के नाम लिखो जिन में बीज नहीं होते हम एक तालीका दे रहे हैं उसे पूरा करो तुम इसमें अपनी पसंद के तीन और नाम जोड सकते हो तालीका है सेब रंग रिक्तिस्थान लंबाई रिक्तिस्थान मात्रा आधा किलो दाम रिक्तिस्थान केला रंग रिक्तिस्थान, लंबाई रिक्तिस्थान, मात्रा एक दर्जन और दाम रिक्तिस्थान आलू रंग रिक्तिस्थान, लंबाई रिक्तिस्थान, मात्रा आधा किलो, दाम रिक्तिस्थान इसमें तुम अपनी पसंद के तीन नाम और जोड सकते हो अपने इलाके के किसी सबजी बेचने वाले व्यक्ति से बात जीत करो उनसे ये प्रेश्ण पूछ कर कौपी में एक छोटी सी रिपोर्ट बनाओ उनका नाम क्या है? उनकी घर में कितने लोग हैं? कितने बच्चे हैं? उनके बच्चों के नाम और उनकी उम्र क्या है? सबजी बेचने में उनकी मदद कौन-कौन करते हैं? ठेले, रेहडी, दुकान पर उनके अलावा कौन-कौन बैठते हैं? वे कौन-कौन सी सबजियां बेचते हैं? वे कितने बजे काम शुरू करते हैं? वे दिन में लगभग कितने घंटे काम करते हैं हम एक तालिका दे रहे हैं इन में से किनी तीन सबजियों के बारे में कुछ बातें पता करो तीन सबजियां चुनो सबजी एक, सबजी दो, सबजी तीन अब इनके बारे में ये बातें पता करो सबजी का नाम उसका दाम कौन सी जगह से लाई जाती है एक बार में वे कितनी सबजी खरीदते हैं यह सबजी किन महिनों में ज्यादा आती है झाल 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 झाल